हेलो माई लव्य ट्रेंद्स होव यू गैस आ दूइंग वेंटास्टिक और आपका स्वागत है बिगनर्स फोटोग्रफी के पार्ट टू में जिन लोगों ने इसका पार्ट वन नहीं देखा गाई उसका लिंक मैं यहां डाल दूँगा तो पार्ट वन जाके जरूर देखे और आप मैंसे उन लोगों तो यह जरूर देखना चाहिए जो लोग बिगनर्स है और फोटोग्रफी सीखने के इच्छुक है जिन लोगों ने अभी अभी नया कैमरा लिया है और वो कैमरे को अच्छे तरीके से कंट्रोल करना चाहते हैं और इन फैक्ट स्मार्ट फोन वा पाकेदार नाय नाय टोरियल एड होते जाएंगे जो आपको फोटोग्रफी के बारे में आपकी नॉलेज को बढाते जाएंगे आज की वीडियो शुरू करते हैं जो की अपर्चर सेटिंग के बारे में है लेट्स गो तो वैसे तो अपर्चर की जो सेटिंग हम कैमरे से एड़ेस्ट करते हैं लेकिन यह जो अपर्चर होता है यह हमारे लेंस के अंदर होता है बेसिकली ये lens का mechanism होता है lens की जो opening होती है उसको हम aperture बोलते हैं और वो opening हम camera से control करते हैं अब मेरे पास यहाँ पर आप यह देख सकते हैं यह एक manual lens है फुराने जबाने का तो यह manual है तो मैं इसमें आपको दिखा सकता हूँ कि aperture क्या होता है यह जो देख रहा है यह opening यह lens की opening छोटी बड़ी हो रही है इसको हम aperture कहते हैं यह हमारा camera कंट्रोल करता है lens की opening को तो guys aperture उन सारे devices में होता है जिन में lens लगता है आपका mirrorless camera, DSLR camera, video camera आपका smartphone में unfortunately aperture कंट्रोल करने का option नहीं मिलता है guys तो यह तो एक चीज है अब aperture के effect और side effect के बारे में जान लेते हैं तो aperture को जो effect होता है वो होता है exposure को control करना मतलब light को control करना आप aperture को जब बढ़ाते हो उसके number को जब उपर ले जाते हो जब बड़ा number यूज़ करते हो तो basically lens का opening जो है अपरचर का number बड़ा lens का opening छोटा अब जब opening छोटा होगा तो light कम आएगी sensor में तो आपकी photo dark हो जाएगी जब आपका aperture को आप घटाते हो मतलब छोटा number यूज़ करते हो तो आपका lens का opening बड़ा खोलता है विच मीन्स के आपके sensor में जब जब लाइट आती है और आपकी photo और video bright हो जाती है अब aperture का side effect क्या होता है side effect बहुती चमतकारी होता है और ये एक ऐसी चीज़ है इसके पीछ हम सम्मरते हैं वो होता है background blur तो guys aperture ही responsible होता है background blur create करने के लिए अगर आप aperture का number छोटा यूज़ करेंगे बोले तो आप lens की opening को कूप कोल लेंगे तो आपको बहुत ज़ादा background blur मिलेगा वहीं पे अगर आप aperture का number बड़ा यूज़ करेंगे आपका background blur कम हो जाएगा जो camera में aperture का number होता है guys यह हमेशा point में आपको दिखाएगा ये basically lens पे dependent है तो आप चाहा के भी अगर आप चाहा रहे हैं कि भई आप अपने aperture को 1.4 तक ले जाएं या 1.2 तक ले जाएं तो इसके लिए आपके lens को support करना चाहिए अगर आपका lens उतना aperture support नहीं करता तो आप कितना भी dial गुमाते रहिए वो जहां तक lens support परता वहीं पर आपके रुख जाएगा फर अग्जामपल हमारी जो kit lens होते है अगर मैं sony की बात करूँ तो 16-50 kit lens होता है उसका aperture 3.5 से नीचे जाता ही नहीं है अब बात करते हैं aperture को control कैसे करें नहीं है तो भाई सीन या है कि हर camera में aperture को control करने के लिए एक dial होता है अब अगर आप किसी भी camera को उठाओगे तो उसमें आपको एक dial, दो dial, तीन dial, डिपेंड करता है किस level का camera है dial में लेंगे तो मैं आपको यह बलंगगा कि experiment करने के लिए आप हर dial गुमा के देखो जिस dial से आपका F वाला नंबर आके पीचो रहा समझ लो वह आपका aperture कंट्रोल है सोनी में इस वाले dial से आपका aperture कंट्रोल होता है जैसा कि मैंने अपने भाईयों का बताया कि smartphone में aperture कंट्रोल करने का option नहीं होता लेकिन smartphone में एक focus option होता है जो कि lens के focus को adjust करता है वो भी थोड़ा aperture जैसा ही काम करता है तो अगर आप किसी चीज का close-up लोगे और focus सई से सेट करोगे तो आपको बहुत background में भी जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं तो मैं आप लोगों के request करता हूँ कि आप practice करिये और जैसे जैसे मैं बता रहा हूँ वैसा बैसा करिए और आपको पूरे रट जाएगा कि aperture क्या करता है सबसे पहले तो आप अपने camera अगर आप camera यूज कर रहे हैं तो आप manual mode पर इस camera को डालिए और ISO सेटिंग को auto से हटा दीए auto बिल्कुल नहीं होनी चाहिए आप एक proper ISO डाइल करें इससे आपका exposure एकदम ठीप ठाक आया होगा उसके बाद aperture वाला button आपके brand के हिसाब से आप sony, Canon जो भी उस कर रहे हैं उसके आप से aperture वाला button डून लिए और अब अपने aperture को आगे पीछे करके देखिए आप अगर जैसी aperture का number बढ़ाएंगे, अगर आप F8 पर जाएंगे या फिर F11 पर जाएंगे तो आप देखेंगे कि आपके फोटो में darkness आना शुरू हो जाएगी और जैसी आप aperture का number घटाएंगे आप देखेंगे कि आपके फोटो में brightness वापस से आ जाएगी उसके बाद आप दो-तीन चीजे एक ही लाइन में रखिए आप कुछ भी रख सकते हैं आप कोई toys हैं आपके पास वो रख लिए एक लाइन में थोड़ा थोड़ा दिस्टन्स पे और जो सबसे पहले आगे वाला उस पर फोकस करिए और अपने aperture को जो आपका जो lens है वो सब कर लिए अगर आप kit lens यूज़ कर रहे हैं तो मेरे कहाँ से 3.5 आपका जाएगा उससे नीचे नहीं जाएगा लेकिन अगर आप कोई dedicated lens यूज़ कर रहे है for example 50 mm वो f1.8 तक जाता है तो उसको आप 1.8 तक लिए मतलब बोले तो सबसे छोटा नमबर से एट कर लिए और फिर एक फोटो लिजे और अब आप देखेंगे कि आपने जैसी अपर्चर का नमबर बढ़ाया आपका जो background blur था वो कम हो गया आपका जो फोटो में brightness और डाक अपर्चर से भी आपके फोटो में brightness और डाक एरिया कम एक्सपोजर कंट्रोल होता है यह function दोनों में common है आपको बैग्राउंड बलर देता है तो यह practice करना बहुत जरूरी है गाई मैं आपको जल्दी अगली वीडियो के साथ मिलता हूं topic के साथ तब तक आप इन डोने चीज़ों की practice करें जो मेरे पहले टुटोरियल था ISO वाला उसकी practice करें आप अप अपर्चर की practice करें और अगला टुटोरियल आएगा वो आएगा shutter speed पे आएगा फिर आपको जब आपका इन तीनों पर command जाएगा ता फिर आपको बहुत माद आने वाला photography में तब तक guys enjoy करिए be safe and I'll see you soon next week